Hello everyone, this is Gaurav Tiwari and I welcome you all in this video series of web development, जहां पे इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टैग्स की और स्पेशली वो टैग्स जो कि क्रिएट कर सकते हैं एक फॉर्म इन HTML। तो जैसे कभी हमको बहुत, ये तो मतलब बहुत ही कॉमन चीज़ है, कभी आपको लॉगिन साइन अप के लिए अगर पेज बनाना है तो आपको ऑब्वियस बात है एक फॉर्म बनाना पड़ेगा काइंड ऑफ, ठीक है, जहाँ पे लोग फॉर्म भरेंगे, अपना नाम भरेंगे, या फिर आप कई बार देखते होंगे आप कभी कोई गवर्नमेंट एग्जाम के फॉर्म भर रहे हैं या फिर किसी भी चीज़ के फॉर्म भर रहे हैं, तो एक फॉर्म होता है जिसके अंदर नाम भरते हैं, सरनेम भरते हैं, कभी कुछ चेक बॉक्सेस होते हैं कि आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं, कभी होता है कि भाई आप ट्वेल्थ कितने परसेंटेज हैं, कभी टेक्स्ट भरना होता है, कभी चेक बॉक्स करना होता है, कभी रेडियो बटन होता है, कभी नॉर्मल टेक्स्ट होता है, कभी पासवर्ड डालना होता है। तो अलग अलग टाइप की चीजें हम इनपुट करते हैं एक फॉर्म के अंदर। तो how can we create a form in HTML और कौन कौन से टैग यहाँ पर यूज होते हैं, दैट वी विल डिस्कस. तो देखिए, फॉर्म बनाने के लिए यहाँ पे दो टैग्स का यूज हम करते हैं। एक तो फॉर्म है जो कि फॉर्म बनाता है, और बेसिकली फॉर्म के अंदर कुछ भी इंसर्ट करने के लिए, कुछ भी इनपुट लेने के लिए हम यूज करते हैं टैग का इनपुट टैग। इनपुट से हम इनपुट लेते हैं और फॉर्म से हम फॉर्म बनाते हैं, ठीक है। तो चलिए चल के देखते हैं कि ये दोनों टैग्स कैसे काम करते हैं। तो पहले यहाँ पे, uh, let me open notepad plus plus. तो चलिए हमने यहाँ पे हेडिंग दे दी, यहाँ पे लेट्स से टाइटल रख दिया फॉर्म, और बॉडी के अंदर मैंने यहाँ पे क्रिएट किया F O R M form, form and I have close the form. तो ये हो गया मेरे पास फॉर्म टैग, ठीक है। यहाँ पे मैं अपना फॉर्म बनाऊंगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे जब भी आप कोई फॉर्म आपने बनाया, अब इसके अंदर आपको ऑब्वियस बात है कुछ तो इनपुट लेना होगा। तो इनपुट लेने के लिए हम यूज करते हैं टैग जिसका नाम है इनपुट टैग, ठीक है। Input tag I have taken and input tag I have closed, ठीक है, ठीक है। अब, अब इनपुट टैग के अंदर ही हमें बहुत सारी ऐसी चीजें लिखनी होती हैं जिनमें से कुछ पॉपुलरली नोन चीज जिनकी हम बात करेंगे, जो एट्रीब्यूट्स कुछ पॉपुलर हैं, उनके नाम है सबसे पहला है टाइप, ठीक है। टाइप इक्वल्स टू के अंदर यहां पे मैंने डाला है टेक्स्ट। देखिए टाइप कई टाइप का हो सकता है, जैसे आपको किस टाइप का डेटा इंसर्ट कराना है उस बॉक्स के अंदर जो आप इनपुट लेना चाहते हो, ठीक है। क्या आप टेक्स्ट डलवाना चाहते हो, पासवर्ड डलवाना चाहते हो, क्या रखना चाहते हो उसको, आप चेक बॉक्स रखना चाहते हो, आप उसको रेडियो बटन रखना चाहते हो, ये सारी चीजें भी मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, डोंट वरी। तो मैंने यहाँ पे फॉर्म के अंदर एक सिंपल सा वर्ड लिखा, मैंने बोला नेम, ठीक है, नेम, और नेम के आगे मैंने लिखा input type, type equals to text, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इतना रन करता हूं, देखते हैं क्या होता है इतना रन करने से। तो लेट मी रन दिस।
देखिए इतना लिखने से क्या हुआ है, नेम एक वर्ड लिखा गया है और उसके सामने एक फील्ड आ गई है एक, जहां पे मैं कुछ भी टेक्स्ट लिख सकता हूं, ठीक है। ये हो गया मेरा टाइप, जो कि मैं जिस टाइप के डेटा यहाँ पे इंसर्ट कर रहा हूं, तो ये मेरा टाइप है, ठीक है। अभी देखिए और भी हम करते हैं, don't worry about that. Name input का पहला एट्रीब्यूट होता है टाइप इक्वल्स टू टेक्स्ट। कल को अगर मैं ये टाइप इक्वल्स टू मैंने रख दिया पासवर्ड, पासवर्ड, तो क्या होगा, तो यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ। देखिए अब मैं कुछ भी लिखूंगा तो ये देखिए जब भी आप कुछ पासवर्ड डालते हैं ना तो देखिए ऐसे दिखता है कि नहीं दिखता है, मतलब दिखता नहीं है कि हम लिख क्या रहे हैं, डॉट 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 दिखते हैं, पर जो भी हम डाल रहे हैं एक्चुअली वो चीज वहां पे इंसर्ट होती है। तो ये टाइप कहलाता है पासवर्ड। इसी टाइप से रेडियो बटन भी होता है, कई बार हमें नॉर्मली टिक करना होता है, ठीक है। और भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे रेडियो, रेडियो बटन, ठीक है। तो यहाँ पे इसको सेव करते हैं, ये देखिए इसको हम बोलते हैं रेडियो बटन। कभी कभी मेल फीमेल ऐसे अपन टिक करते हैं ना, मेल है कि फीमेल है, ऐसे वाले बटन पे, इसको हम बोलते हैं रेडियो बटन। क्या बोलते हैं? रेडियो बटन। तो रेडियो हो सकता है, ठीक है। और क्या हो सकता है, कलर भी हो सकता है। जैसे कई बार हमारे यूजर ने बोला कि हमको स्पेसिफिक कलर एक डालना है, तो देखिए यहाँ पे जैसे इस पे क्लिक करेगा यूजर तो वो सिलेक्ट कर सकता है किस टाइप का कलर चाहिए उसको, ठीक है। तो यहाँ पे आरजीबी भी मेंशन कर सकता है, कितना रेड, कितना ब्लू, कितना ग्रीन, इस टाइप से, तो वो परफेक्ट कलर भी इंसर्ट कर सकता है चाहे तो, ठीक है। कभी गेम बना रहे हैं हम या कुछ भी बना रहे हैं इस टाइप का जहाँ पे हमें कलर इनपुट में चाहिए, तो हम कलर भी ऑब्वियस बात है इनपुट में ले सकते हैं। ऐसे कई सारे टाइप हमारे पास होते हैं, ठीक है। जैसे हमने बोला type equals to let say check box, check box. अब मैं इसको रन करता हूँ तो चेक बॉक्स में देखिए यहाँ पे चेक बॉक्स आ जाएगा टिक करने के लिए, इसको हम बोलते हैं चेक बॉक्स, ठीक है। और भी हो सकता है type equals to submit, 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 ये, ये यहाँ पे थोड़ा सा अलग बिहेव करेगा। यहाँ पे देखिए इस टाइप से ये सबमिट, जब मुझे कुछ सबमिट कराना है सबमिट बटन, ये देखिए यहाँ पे कुछ भी क्लिक कर रहा हूं मैं तो यहाँ पे ये सबमिट करेगा इस चीज को, ठीक है। तो टाइप कई टाइप के हो सकते हैं। जैसे इनपुट का पहला एट्रीब्यूट है टाइप, कि भैया आपको किस टाइप का इनपुट लेना है, आपको टेक्स्ट लेना है, आपको रेडियो लेना है, आपको चेकबॉक्स लेना है, आपको पासवर्ड लेना है, आपको सबमिट कराना है, क्या कर रहे हो आप, जो भी करा रहे हो, जो भी आपका टाइप है उसको आप बेसिकली यहां पर मेंशन करोगे, ठीक है। और भी आपके वेरियस टाइप हो सकते हैं, जैसे ईमेल भी एक टाइप होता है, ये सब मैं आपको भी लिखवा दूंगा, लिखेंगे हम यहाँ पे ईमेल। ईमेल में आपको क्या फायदा होगा कि जैसे आपने कुछ भी यहाँ पे लिखा G A U R A something something, तो आप जब इसको सबमिट करने जाओगे ना, तो अगर आपने यहाँ पे एट द रेट वगैरह नहीं लगाया तो उसको सबमिट नहीं करने देगा, ठीक है। जैसे अभी हम आगे ये चीज देखेंगे, तो ये सब हमको फायदे मिलते हैं अलग अलग टाइप के इनपुट लेने से। तो यहाँ पे अभी मैं इनपुट टाइप यहाँ पे रखता हूँ, लेट से मैंने बोला टेक्स्ट, कि भैया मैं टेक्स्ट टाइप का इनपुट लेना चाहता हूँ, ठीक है। आप बोलेंगे सर ये नेम तो हवा में लिखा है, ये किस टैग के अंदर लिखा है? ये किसी टैग के अंदर नहीं लिखा मैंने, ये फॉर्म के जस्ट सामने यहाँ पे मैंने लिखा है नेम, और नेम के आगे ही मैं यहाँ पे इनपुट ले रहा हूँ, input type equals to text, that's very simple, ठीक है।
नाउ अनदर यहाँ पे बात रहेगी, वो क्या रहेगी कि और क्या एट्रीब्यूट हम यहाँ पे लिखते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा एक टैग होता है, इसे बोलते हैं वैल्यू टैग, ठीक है। वैल्यू, वैल्यू इक्वल्स टू जो भी आप इसके अंदर लिखोगे वो डिफॉल्ट वैल्यू हो जाएगी। जैसे मैंने लिखा इसके अंदर enter your name, enter your name. अब यहाँ पे मैं इसको सेव करके रन करता हूँ, देखिए तो अब यहाँ पे देखिए पहले से ही लिखा आ रहा है एंटर योर नेम, ठीक है। तो ये मतलब डिफॉल्ट वैल्यू हो जाएगी आपकी, ये क्या हो जाएगी आपके पास, डिफॉल्ट वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे जो भी आप दे रहे हो। फिर यूजर इसको पूरे को मिटाएगा और जो भी उसको लिखना होगा वो लिखेगा यहाँ पे, ठीक है। मतलब डिफॉल्ट वैल्यू देने के लिए, डिफॉल्ट वैल्यू देने के लिए हम किसका यूज करते हैं, वैल्यू टैग का। वैल्यू टैग का, वैल्यू टैग से वो क्या डिफॉल्ट वैल्यू दे देगा कि एंटर योर नेम पहले से लिखा आएगा यहाँ पे या समथिंग जब भी हमें कुछ देना है। लेकिन इससे बेटर एक और ऑप्शन होता है, वैल्यू से भी अच्छा एक ऑप्शन होता है जिसको आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। इसको हम बोलते हैं प्लेस होल्डर। क्या बोलते हैं, प्लेस होल्डर। अब देखिए वैल्यू और प्लेस होल्डर में क्या डिफरेंस होता है, अब मैं इसे रन करता हूं। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे अगर मैं कुछ भी लिखूंगा तो वो आप देख सकते हैं कि पहले हमने लिखा था वो डार्क था, हमें उसको पूरे को मिटाना पड़ा था एक एक चीज को। यहाँ पे आपको, आप यहाँ पे कुछ भी लिखोगे तो सब कुछ ऑटोमेटिकली मिट जाता है। जनरली आप देखते हो कि आप कुछ फॉर्म वगैरह भरते होगे ना तो इसी टाइप का रहता है, ये जो एंटर योर नेम ऐसा लिखा रहेगा, आप कुछ भी लिखोगे तो अपने आप मिट जाएगा। तो हम वैल्यू का यूज कब करते हैं आपको पता है, और चेक ये जो हमने अभी यूज किया यहाँ पे प्लेस होल्डर, इसका यूज कब करते हैं। वैल्यू और चेक बॉक्स जो हमारा प्लेस होल्डर है इसमें ये डिफरेंस होता है कि अगर मैं यहाँ पे वैल्यू यूज करूंगा, जैसे लेट से मैंने यहाँ पे वैल्यू यूज किया, वैल्यू, ठीक है। अब अगर मान लेते हैं मेरा यूजर यहाँ पे कुछ नहीं डालता है, एंटर योर नेम के अंदर उसने कुछ नहीं डाला, तो ये एंटर योर नेम वर्ड ही सबमिट हो जाएगा अपने आप में, क्योंकि ये डिफॉल्ट वैल्यू है, ठीक है। ये डिफॉल्ट वैल्यू यही सबमिट हो जाएगी। अगर आपने इसको मिटा के कल को आपने नाम नहीं लिखा, आपने इसको मिटा के ऐसे गौरव नहीं लिखा, यहाँ पे जो भी नहीं लिखना था वो नहीं लिखा, तो फिर क्या होगा, एंटर योर नेम ही अपने आप में सबमिट हो जाएगा, डिफॉल्ट वैल्यू सबमिट हो जाएगी। जबकि अगर आप यहाँ पे यूज करते हो प्लेस होल्डर का, P L A C E H O L D E R, place holder का, तो फिर क्या होगा, तो फिर आप ऐसा कुछ भी नहीं है कि एंटर योर नेम सबमिट हो जाएगा, आप जो लिखोगे वही सबमिट होगा, कुछ नहीं लिखोगे तो कुछ भी सबमिट नहीं होगा फिर यहाँ पर। मतलब आप जैसे ही कुछ भी लिखना जाओगे तो सब अपने आप मिट जाता है यहाँ पर, पहली बात। और डिफॉल्ट वैल्यू नहीं होती यहाँ पर ये एंटर योर नेम, ये जस्ट लिखा रहता है बैकग्राउंड में, जस्ट एक हिंट देने के लिए होता है। जबकि वैल्यू के केस में वो एक्चुअल वहां पे लिखा होता है, अगर आप वहां पे कुछ नहीं लिखोगे तो वही का वही सबमिट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक टेक्स्ट और एक टाइप और होती है एक चीज एट्रीब्यूट जिसे हम बोलते हैं नेम, ठीक है, name, N A M E name. अभी इसको मैं यहाँ पे खाली रखता हूं, अभी मैं आपको समझाऊंगा कि नेम क्या करता है, अभी आप इस पे मत जाइए। अभी अपन एक, एक बटन और बना लेते हैं सबमिट करने के लिए, चलिए ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जैसे एक तो इनपुट टैग, यहाँ पे इसको क्लोज करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है, इनपुट टैग को क्लोज करने की जरूरत नहीं होती है, आप चाहे तो कर भी सकते हैं। इनपुट के अंदर अब मैंने एक चीज और इनपुट ली, ठीक है, मैंने बोला इनपुट, इनपुट मतलब एक तो इनपुट टैग मैंने लिख लिया, ठीक है, एक इनपुट टैग तो मेरा हो गया, एक और मैं इनपुट लिख रहा हूं, input type, type equals to सबमिट, सबमिट, और इसकी डिफॉल्ट वैल्यू अपन दे देते हैं। लेट से उसमें पहले से लिखा आएगा लॉगिन, लिखा आएगा लॉगिन, ठीक है, लॉगिन। अब मैं इसको सेव करता हूं, मैं इसे रन करता हूं। अब आप देखिए यहाँ पे एक सामने आ गया लिखा हुआ लॉगिन। अब मैं यहाँ पे अगर अपना लॉगिन, आप देखिए लॉगिन L O G I N क्यों लिखा है, क्योंकि उसकी डिफॉल्ट वैल्यू हमने वहां पे दे दी लॉगिन। अगर कुछ नहीं लिखते तो सबमिट ही आ जाता फिर, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिखा लॉगिन, और साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप कुछ भी नाम लिखोगे गौरव, अब आप यहाँ पे लॉगिन करो तो कुछ भी नहीं हो रहा। आप देखो, क्योंकि आप, आपने फॉर्म तो बनाया है लेकिन सबमिट करने के बाद आपको किस पेज पे जाना है ये तो कुछ लिखा ही नहीं हमने, ये तो पता ही नहीं हमें। तो अगर हम सबमिट करने के बाद किसी पेज पे जाना चाहते हैं, और ऑब्वियस बात है हम हर बार जाती है, सबमिट कभी करते हैं तो हमको एक पेज पे ले जाएगा, वहां लिखा जाएगा thank you so much for registration, ऐसा कुछ भी। तो हमें वहां पे इस फॉर्म, फॉर्म टैग के अंदर एक एट्रीब्यूट यूज करना होता है जिसे हम बोलते हैं एक्शन। एक्शन मैंने लिखा form action equals to double inverted comma में वो लिंक जहां पे आप भेजना चाहते हो। जैसे सपोज करो कोई भी मेरा फॉर्म सबमिट करे, मैं उसको एक वेब पेज पे भेजना चाहता हूं, जनरली मैंने ले लिया, लेट से मैं यूट्यूब पे भेजना चाहता हूं, ठीक है, यूट्यूब खुल जाए तो H T T P S colon W W W dot U YouTube sorry YouTube dot com, ठीक है, सेव करते रन करते, अब देखते कुछ अंतर पड़ता है या नहीं। मैंने लिखा गौरव और मैंने सबमिट किया लॉगिन, ये देखिए आप यूट्यूब पे आ गए यहाँ पर, ठीक है, ये देखिए यूट्यूब यहाँ पर ओपन हो गया है। तो यही डिफरेंस होता है यहाँ पर बेसिकली, जब आप सबमिट लिखते, जब आप एक्शन लिखते हो और नहीं लिखते हो। देखिए एक्शन नहीं लिखोगे तो फॉर्म ही किसी काम का नहीं है आपका, क्योंकि आपका यूजर फॉर्म तो भर देगा और लॉगिन करेगा तो ऑब्वियस बात है फिर वो जाएगा कहाँ। लॉगिन करने का दिया तो थैंक यू वाला पेज आप एक डिजाइन कर लेंगे दूसरे एचटीएमएल के हेल्प से। जैसे अपन ने यहाँ पे एक और एचटीएमएल का फॉर्म बना लिया, ठीक है, अम, उसमें हमने लिख दिया हेडिंग के अंदर थैंक यू सो मच, ठीक, और अपन ने उस पेज की लिंक यहाँ पे कर दी इस जगह पे। तो क्या होगा, जब भी कोई फॉर्म भरेगा तो उस पेज पे चले जाएगा thank you so much for registration पे। I, I think that you are getting me, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूं आपको। तो एक बार अपन उसको रिवाइज करते हैं ताकि ये बिल्कुल भी हमको कंफ्यूजिंग ना लगे फिलहाल। तो सबसे पहले आता है फॉर्म टैग, जिसकी हेल्प से हम फॉर्म को क्रिएट करते हैं, ठीक है, फॉर्म और फॉर्म को हमने यहाँ पे क्लोज किया। इसके अंदर एक एट्रीब्यूट होता है जो होता है action. Action equal to double inverted comma में हम जो भी लिंक देते हैं इस लिंक पर ऑटोमेटिकली आपका यूजर चला जाएगा जब भी वो आपके फॉर्म को फिल करेगा, ठीक है। फॉर्म के अंदर ऑब्वियस बात है हम कुछ ना कुछ इनपुट तो लेते हैं, तो इनपुट लेने के लिए हम यूज करते हैं इनपुट टैग का। इनपुट टैग के अंदर मेनली तीन एट्रीब्यूट्स हैं और भी हम डिस्कस करेंगे। पहला है टाइप, दूसरा है नेम, तीसरा है वैल्यू या तो प्लेस होल्डर, ठीक है। टाइप क्या करता है? टाइप ये बताता है कि किस टाइप का टेक्स्ट आप इंसर्ट करना चाहते हो इस इनपुट के अंदर। टेक्स्ट इंसर्ट करना चाहते हो, पासवर्ड इंसर्ट करना चाहते हो, ईमेल इंसर्ट करना चाहते हो। जैसे चलिए अपन इसको ईमेल कर देते हैं, ठीक है, ईमेल। अब देखिएगा, अब देखिएगा, मैं इसे सेव करता हूँ, मैंने लिखा गौरव, ठीक है, और मैं लिखा सबमिट। तो यहाँ पे देखिए ये सबमिट नहीं हो रहा। ये क्या कह रहा है, please include an at the rate in the email address, ठीक है, Gaurav is at the rate missing, ठीक है, समझ रहे हो ना। वो कह रहा है भाई ये आपने जो लिखी बकवास, ये तो आपने, ये तो अभी आपने एट द रेट नहीं लगाया, अब एट द रेट लगाया तो वो क्या कह रहा है, प्लीज एंटर अ पार्ट, क्या कह रहा है, please enter a part following at the rate, मतलब एट द रेट क्या, at the rate Gmail dot com, कौन सा डॉट कॉम वो भी लिखो। तो ईमेल लिखने से ये फायदा होता है। I hope that you are getting me, है ना। तो यहाँ पे हम लॉगिन नहीं कर पाएंगे, जैसे ही लेकिन मैं लिखूंगा लेट्स से जीमेल डॉट कॉम, अब उसे समझ में आ जाएगा, अब वो लॉगिन करेंगे तो वो यूट्यूब पे चला जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे वापस आते हैं अपन, तो टाइप मतलब होता है किस टाइप का टेक्स्ट, किस टाइप की चीज आप इनपुट लेना चाहते हो, ठीक है। नेम, इस पे भी अपन ने डिस्कशन नहीं किया है। अगला है प्लेस होल्डर या तो वैल्यू, प्लेस होल्डर या तो वैल्यू। वैल्यू के अंदर आप जो भी लिखोगे ये default by the by default ये वहां पे लिखा रहेगा। अगर यूजर कुछ भी वहां पे नहीं लिखेगा उसकी जगह तो यही कहीं सबमिट हो जाएगा। जबकि अगर हम प्लेस होल्डर का यूज करते हैं, प्लेस होल्डर का यूज करते हैं तो क्या होता है कि सिर्फ एक हिंट लिखा आता है, जैसे ही आप वहां पे क्लिक करेंगे तो वहां से वो सारी चीजें हट जाएंगी और आप अपना न्यू चीज लिख सकते हैं। बाय डिफॉल्ट कुछ भी नहीं लिखा रहेगा कि आपने कुछ नहीं लिखा तो एंटर योर नेम ही सबमिट हो गया, ऐसा नहीं है, वो जस्ट एक डिफॉल्ट वैल्यू होती है। I hope that you enjoyed this video guys. In the next video we will continue with the forms. Thank you so much and take care of yourself.